नमस्कार दोस्तों, कई दोस्तों को अपने bsc nursing का एग्ज़ाम फॉर्म भरने में परेशानी आ रही होगी, तो उसके लिए आज आपको मैं ये पूरी प्रोसेस आपको बता दूं स्टेप बाय स्टेप कैसे अपन को एक तो Abc I'd वाला काम करना है, फिर अपना जो एग्जामिनेशन फॉर्म है वो भरना है। तो सबसे पहले गूगल पर आप जाइएगा RUHS की ऑफिशियल वेबसाइट पर, उस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपको देखिए फर्स्ट नंबर पे RUHS Rajasthan University of Health and Science की ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगी। वहाँ से आपको कॉर्नर पे देखिए एग्जामिनेशन लिखा हुआ दिख रहा है, वहाँ पे जाकर के एग्जामिनेशन पोर्टल पे जाना है, जहाँ पे स्टूडेंट पैनल में जब आप जाओगे तब आपका सारा ही फॉर्म आ रखा होता है। यहाँ एग्ज़ाम का, रिवेल का, रीटोटल सारे ही फॉर्म होते हैं। तो आपको मेन एग्ज़ाम का फॉर्म भरना है तो यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक करके अपन को स्टार्ट करना होता है। लेकिन गाइज अगर आप यहाँ पे जाओगे तो देखोगे कि हमें यहाँ पे Abc I'd है उसकी रिक्वायरमेंट होती है। अब मैं चला गया फिर से बैक और सारे गूगल पे। अब Abc I'd बनाने के लिए या फिर Abc I'd को लॉगिन करने के लिए हमें सबसे पहले डिजी लॉकर की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है। ये गवर्नमेंट की वेबसाइट होती है जहां से अपन को सारे डॉक्यूमेंट है वो एक्सेस हो सकते हैं। तो डिजी लॉकर पे आप जैसे ही जाओगे तो आपकी आईडी अगर बनी हुई है तो साइन इन करना है, नहीं बनी है तो साइन अप करना है। ठीक है, साइन इन जब आप करोगे तो वहाँ पर आपको मोबाइल नंबर मांगेगा, तो आपको अपने मोबाइल नंबर है वो वहाँ पर लिख देने हैं। वहाँ से आपके पास एक ओटीपी आएगा। यहाँ पे आपके जो एक डिजी लॉकर का कोड होता है वो आपको भरना पड़ता है, एक सिक्योरिटी कोड होता है जो आप पहले ही जनरेट करते हो जब आप साइन अप करते हो तब। फिर जब जैसे ही आप इसको लॉगिन करोगे, साइन इन करोगे, तब आपके पास एक फ़ोन में ओटीपी आएगा। अब आपको उस ओटीपी को है वो यहाँ पे सबमिट करवा देना है। तो जैसे ही भाई आपका ओटीपी आएगा आपको उस ओटीपी को यहाँ पे डाल देना है। वन टाइम पासवर्ड होता है, थोड़े से टाइम के लिए होता है, तो उसको आपको सीधा डाल के सबमिट कर देना है। अब जैसे ही आप देखोगे आप डिजी लॉकर के ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें एंटर कर चुके हो। अब यहाँ पे आपकी जो सारी प्रोफाइल है वो यहाँ पे आ चुकी है और यहीं पे आपको जाना है, एकेडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट्स लिखा हुआ होगा उस पर। देखिए यहाँ कॉर्नर पे आपको ABC ब्लू कलर में दिख जाएगा। तो यहाँ पे जैसे ही आप जाओगे इसके अंदर, तो इसके अंदर आपका कुछ डाटा है, कुछ इन्फॉर्मेशन है वो आपसे मांगेगा। और यहाँ पे आपको जैसे आपका RUHS से हो तो आपको एनरोलमेंट नंबर वाले पे क्लिक करना है। आइडेंटिटी वैल्यू में आपको एनरोलमेंट नंबर लिख देना है अपने। फिर आपको अपना एडमिशन ईयर डाल देना है। इंस्टीट्यूशन के नेम में Rajasthan University of Health and Science डाल देना है, बाकी आप जिस भी यूनिवर्सिटी से हो वो डाल देना है। Then get document पे जैसे ही आप क्लिक करोगे आपकी Abc I'd है वो आपके पास आपको मिल जाएगी। और जैसे आप इस अपनी फाइल को खोलोगे आपका पीडीएफ आ जाएगा। अब यहाँ से आपकी जो ABC नंबर है वो आपको यूज कर लेना है, क्योंकि जब हम फॉर्म भरेंगे तो ये ABC नंबर आपके काम आएंगे। अब वापस से आप RUHS की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए, यहाँ से एग्जामिनेशन पोर्टल पे, और स्टूडेंट पैनल पे, स्टूडेंट पैनल से स्टार्ट फॉर्म पे। जैसे ही स्टार्ट करते हैं हमको फैकल्टी में आपको नर्सिंग का डाल देना है, फिर आपको मेन एग्ज़ाम का फॉर्म भरना है तो उसका डाल देना है। कोर्स है वो आपको, अगर आप नए सेमेस्टर वाले हो तो न्यू स्कीम, वरना फिर आपको वही BSc nursing old scheme है। फिर किस एग्जा किस ईयर के फॉर्म भरने हैं वो आपको डाल देने हैं और यहाँ पे एग्जामिनेशन को सेलेक्ट करके प्रोसीड कर देना है। यहाँ पे स्टूडेंट का नाम लिखना है, जहाँ पे आपको ओनली फॉर टू लेटर्स लिखने होते हैं और आपके एनरोलमेंट नंबर है वो आपको लिखने पड़ते हैं। Then A B C I D है वो सब आपको लिखनी पड़ती है। जैसे ही आप इसको फॉर्म करोगे, आप आपको इसको आगे प्रोसेस कर देना, आपकी जो भी सारी डिटेल्स है वो आपके सामने यहाँ पे आ जाएगी, जो भी आपके आधार से A B C I D से जो भी चीज़ें हैं वो। अब इसको एक बार वेरीफाई कर लेना है, क्रॉस चेक कर लेना है, फिर आपको जाना है आगे और नीचे ही नीचे जब आप जाओगे तब आपको वहाँ से जाकर के इसको फॉर्म को है सबमिट कर देना है। अब आप सेव एंड नेक्स्ट करोगे, then आगे आपके जितने भी ईयर्स आपने पास किए हैं उसका आपको रिज़ल्ट है, उसके एग्जामिनेशन नेम है, उसकी मार्कशीट है, वो सब चाहिए होगी, उसकी डिटेल्स है वो भरनी होती है। तो मैंने ये आगे सारी अपनी डिटेल्स है वो भर दी थी और जैसे ही ये सारी डिटेल भरी कि भाई मेन एग्ज़ाम वगैरह वगैरह इसमें मेरे इतने मार्क्स आए, तो आगे ये मेरा पोर्टल खुल गया, उसको मैंने आगे प्रोसीड किया। जैसे ही मैंने यहाँ पे आगे प्रोसीड किया तब यहाँ पे मेरे जो भी फाइनल ईयर का फॉर्म है वो अब भर जाएगा। अब मेरे को पेमेंट करना पड़ता है, ठीक है। तो अब देखिए ये प्रोसीड करते हैं आगे। देखिए आगे आपके सामने ये फॉर्म का जो प्रिंट आउट है वो आ गया है। अब यहाँ पे नीचे ही नीचे ऑप्शन आएगा कि आपको पेमेंट करना है, तो वहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन आया है और जैसे ही आप प्रोसीड टू पे करोगे तो आपके सामने आपका जो ऑप्शन है वो खुल जाएगा कि भाई आपको किससे पे करना है। भाई आपके पास फ़ोन पे, Paytm, debit card, credit card जो भी चीज़ है उससे आप है वो पेमेंट कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे यूपीआई का यूज़ किया था और जैसे ही मैंने अपनी यूपीआई आईडी डाली, यहाँ पे देखिए फोर्थ ईयर का form three three seven eight rupees में है वो भर रहा था। और जैसे ही मैंने अपनी यूपीआई आईडी डाली यहाँ पे तो आ, मैं वापस अपने ऐप पे गया और मैंने यहाँ से अपना जो सारा पेमेंट है वो यहाँ से कर दिया। अब यहाँ पे मैं अमेज़ोन पे आ जाता हूँ और अपना जो ये पेमेंट है वो प्रोसीड कर देता हूँ। गाइस जैसे ही मैं पेमेंट प्रोसीड करूँगा ये सारा पोर्टल बंद हो जाएगा, वापस से स्टार्ट से क्लिक होगा। अब मेरे को यहाँ पे चेक करना पड़ता है कि भाई मेरा जो पेमेंट है वो वेरीफाई हुआ है या नहीं, पेमेंट हुआ है या नहीं। जैसे यहाँ पे बैंक से तो मैसेज आ गया कि पैसे कट गए, अब मुझे चेक करना पड़ता है। तो इसके लिए मैं क्या करता हूँ कि सबसे पहले वापस से RUHS के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाता हूँ, फिर एग्जामिनेशन पोर्टल पे जाता हूँ और पोर्टल में स्टूडेंट पैनल पे जाता हूँ। फिर यहाँ नीचे आप जब मैं देखता हूँ तो देखिए वेरीफाई पेमेंट या प्रिंट आउट ये सब लिख रखा है। वहाँ पे आपको जाना है एग्ज़ाम में और यहाँ पे आपके एनरोलमेंट ईयर और नंबर डाल करके आपको चेक कर लेना है कि भाई जैसे ही आप होगे तो आपका आ जाएगा। कई लोग मर्चेंट आईडी से भी चेक कर सकते हैं। इन दोनों तरीके से आपको पता चल जाएगा कि आपका फॉर्म है वो फिल हुआ है या नहीं है। ये बस एक क्रॉस चेक करने का मेथड है।
और इस तरीके से आपका जो पूरा फॉर्म है वो फिल हो जाता है। अब जो फॉर्म फिल हो गया है उसको आप मोबाइल से तो प्रिंट आउट नहीं निकाल सकते, इसलिए आपको जाना है ई मित्र पे, दस रुपये लेगा, बीस रुपये लेगा, और वहाँ से आपका जो भी प्रिंट है वो प्रिंट आउट निकल के आ जाएगा। इस तरीके से आपका पूरा जो भी फॉर्म है वो फिल होता है। ये सारी प्रोसेस है। अब कई लोग हैं जिनकी Abc I'd है उनमें प्रॉब्लम आती है, उनको Abc I'd में अपडेट्स करना हो तो उसका भी पोर्टल यहीं पे ही है जहाँ से फॉर्म है।